Bareilly में एक दरोगा पर प्लाट पर कब्जा करने का आरोप लगा है। योगेंद्र सक्सेना नामक व्यक्ति ने दरोगा विनोद कुमार पर आरोप लगाया कि दरोगा ने विष्णु धाम कॉलोनी के प्लाट पर कब्जा कर लिया है। योगेंद्र सक्सेना ने आईजी से शिकायत कर आरोप लगाया कि दरोगा विनोद ने धोखे से रजिस्ट्री करवाकर उस पर निर्माण शुरू करवा दिया और जब उसने दरोगा को रोकना चाहा तो उसने उसे धमकाकर भगा दिया।
मामला मेरा प्लाट है विष्णुधाम कॉलोनी में तो मैंने 2012 में ख़रीदा था। जब से आशा जायसवाल जो हैं वो 16 नंबर का बैनामा लेके मेरे प्लाट पर कब्जा करना चाहती हैं। इसमें दो बार जांच हो चुकी है। पहले भी मेरे फेवर में जांच हुई तो ये आशा जायसवाल प्लाट छोड़ के चली गई। अब उन्होंने एक दरोगा के साथ षड्यंत्र मिलके विनोद मिश्रा के साथ मेरा प्लाट भेज दिया। प्लाट भेज दिया और दरोगा जी कब्जा कर रहे हैं मेरे प्लाट पे। मैंने आईजी साहब से शिकायत करी तो वो प्लाट छोड़ के भाग गए। अब उनके खिलाफ सब जांच हुई, आईजीएम साहब ने जांच मेरे फेवर में करी है तो अब आईजी साहब ने उनके खिलाफ मुकदमा लिखने का आदेश कर दिया। मेरे कोर्ट से मेरे पास स्टे भी है, उसमें आशा जायसवाल के खिलाफ मेरे स्टे भी है। स्टे के बावजूद जब उन्हें कहीं से कोई रिलीफ नहीं मिला तो उन्होंने षड्यंत्र करके मेरा प्लाट भेज दिया।
शिकायत मिलने के बाद आईजी डीके ठाकुर ने मामले में जांच के आदेश दिए और दो महीने चली जांच में पाया कि दरोगा ने प्लाट पर कब्जा किया है, जिसके बाद इज्जत नगर थाने में दरोगा के खिलाफ धोखाधड़ी का मुकदमा दर्ज किया गया है।
उसमें पाया गया कि उसकी दो बार रजिस्ट्री हुई है। उसमें एक विनोद कुमार मिश्रा हैं जो सब इंस्पेक्टर हैं, उनका उनके नाम भी रजिस्ट्री है। तो इसकी बाकायदा राजस्व विभाग से जांच की गई है। जांच में पाया गया कि उस प्लाट की दो बार रजिस्ट्री वादी जिसकी ज़मीन के मालिक द्वारा की गई है, जिसमें एक बैनामा दरोगा जी के भी नाम है। तो इसमें मुकदमा दर्ज किया कर लिया गया है। साक्ष्य जुटा करके विवेचनात्मक कार्रवाई की जाएगी।
दरोगा मुरादाबाद में अभी भी तैनात है और मुकदमा दर्ज होने और जांच में दोषी पाए जाने के बावजूद अभी तक न तो उस पर विभागीय कार्रवाई हुई है और न ही उसको चार्ज से हटाया गया है। अब देखना यह होगा कि पुलिस के आला अधिकारी इस मामले में आगे क्या कार्रवाई करते हैं। Bareilly से सुनील सक्सेना, Punjab केसरी टीवी।